हेलो आपको नोटिफिकेशन के बारे में जिब बताने जा रहे हूँ यहाँ पर N I A C L A O नोटिफिकेशन 2023 की पूरी डिटेल वाइस इंफोर्मेशन यहाँ पर दी गई है नीचे ओवर व्यूज दिये गए हैं जिसमें ओर्गनाइशन नेम है न्यू इंडिया इंशुरेंस कमपनी लिमिटेड पोस्ट नेम है एड्बनेस्टेटिव ओफिसर वेकेंश रहेगी 450 एप्लिकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग डेट यहाँ पर दी गई है एक अगस्त दोजार तेविस एप्लिकेशन की लास्ट डेट रहेगी 21 अगस्त दोजार तेविस इसमें मेल फीमेल दोनों केंडेट फॉर्म अप्लाइग कर सकते हैं साथ में मोड ओफ एप्लिकेशन होगा ओनलाइन ओफिकल वेपसाइट रहेगा डबल डोट न्यू इंडिया.co.in पर जाकर आफ उप्लाइग कर सकते हैं इस वेकेंशी लेटिट डिपली और भी इन्फोर्मिशन आप ले सकते हैं यहाँ पर वेकेंशी 2023 की इन्फोर्मिशन दी गई है यहाँ पर पोस्ट और वेकेंशी दी गई है कि किस पोस्ट में कितनी वेकेंशी हैं यहाँ पर रिस्क इंजिनियर में 36 पोस्ट है यहाँ पर ओटो मोबाइल इंजिनियर्स में 96 लिगल में 70 अकाउंट्स में 30 हेल्थ कि यहाँ पर 75 पोस्ट है IT की 23, जनरलिस्ट की 120, टोटल यहाँ पर 450 पोस्ट है Elisability 2023 यहाँ पर दिया गया है, जिसमें Education Qualification दिया गया है Candidate, Graduate और Post-Graduate टिगरी उनके पास होने चाहिए, Minimum General Categories के लिए यहाँ पर 60% के साथ और S.E.S.T. और P.W. के लिए Candidate के लिए 55% के साथ वही Candidate for Apply कर सकते हैं, As Limit रहेगी 23, एप्लिकेशन फीस यहाँ पर Categories राइज दी गई है जिसे कि All Candidate के लिए यहाँ पर 750 है, S.E.S.T. Candidate के लिए यहाँ पर 60 है Celery रहेगी 80,000 पर मन्त, Selection Process रहेगा, Prelium Exam, Men's Exam, An Interview इसके according आपका Selection Process किया जाएगा, Form Apply के पूरी इंफोर्मेशन यहाँ पर दीगा, इसके according आप फॉर्म लाई कर सकते हैं Important Links नीचे दिये गए है, Available हर पर क्लिक करके आप Help ले सकते हैं साथ ही में इनकी Help से आप इस एक्जाम की इस एक्जाम की इसली पैस्ट प्रपेशन कर सकते हैं Description Box में आपको Notification का Link, Oversight का Link दिया गया, आप जाकर Help आप ले सकते हैं मैंना इस एक्जाम के साथ आपको फिर्म मिलूँगी, अभी तक आपने मारे पोर्टल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो प्लेज सब्सक्राइब कर लीजेगा ऐसे ही आपको Notification और Exams की Information मिलती चले जाएगी, मुझे सुनने के लिए, Thanks guys